तो हेलो दोस्तों, स्वागत है आप लोगों को आज के वीडियो में। दोस्तों आज के वीडियो के अंदर मैं आप लोगों को यहाँ पर दिखाऊंगा प्रॉपर तरीका पबजी मोबाइल ग्लोबल को डाउनलोड करने का वेबसाइट से। यहाँ पर जो है कई सारे बंदों को मतलब प्रॉब्लम आ जाता है, उनका डाउनलोड होता है तो इंस्टॉल नहीं होता, अब इंस्टॉल होता है तो गेम प्ले नहीं हो पाता, तो ये काफ़ी सारी दिक्कत जो है सभी के साथ आ रहा है, ठीक है। तो मैंने सोचा इसके ऊपर एक डेडिकेटेड फुल वीडियो बनाता हूँ, जिससे कि मैं आप लोगों को बताऊँगा कितना स्पेस चाहिए, किस तरीके से आपको करना है। तो कंप्लीट जानने के लिए वीडियो को एंड तक देखो। उससे पहले अगर चैनल पर अंदर नए हो, चैनल को सब्सक्राइब करो, बेल बेल आइकन पे हिट करो, ठीक है। तो चलिए बिना देरी के वीडियो को स्टार्ट करते हैं और आगे बढ़ते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले हमें करना क्या है, हमें क्रोम ब्राउज़र पे आना है, ठीक है। क्रोम ब्राउज़र पे आने के बाद अगर आप डायरेक्टली क्रोम ब्राउज़र के अंदर जाके यहाँ पे PUBG mobile dot com search करते हो, ठीक है, डायरेक्टली, तो आप लोगों को वहाँ पर जो है वो साइट ओपन नहीं होगा, ठीक है। पबजी मोबाइल का जो ऑफिशियल वेबसाइट होता है वो वहाँ से ओपन नहीं हो पाएगा, क्योंकि वहाँ पे जो है इंडिया के अंदर ये अभी बैन है ना वेबसाइट, उसकी वजह से वहाँ पर बैन दिखाएगा, ठीक है। तो इसे ओपन करने का सिंपल सा तरीका क्या है, तो देखिए मेरे में यहाँ पर इसलिए ओपन हो गया क्योंकि मैंने यहाँ पर जो है वीपीएन को कनेक्ट किया हुआ है। तो आपको भी आपको भी जो है किसी भी एक वीपीएन को सिंगापुर सर्वर से कनेक्ट कर लेना है। तो चलिए मैं फटाफट से यहाँ पर दिखाता हूँ। मेरे पास जो यहाँ पे ये वाला वीपीएन है, ठीक है, टर्बो वीपीएन लाइट, ठीक है, ये वाला है मेरे पास। तो फ्री का है, थोड़ा बहुत यहाँ पर ऐड वगैरह आता है तो चलेगा वो, ठीक है। तो थोड़ा सा वेट करते हैं, स्किप करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए मेरे पास ये सिंगापुर सर्वर से यहाँ पे कनेक्टेड है, ठीक है। यहाँ पे देखिए, तो आपको भी इसी प्रकार से यहाँ पर सिंगापुर सर्वर पे कनेक्ट कर लेना है, ठीक है। यहाँ पर जो है राइट साइड कॉर्नर पे क्लिक करके सिंगापुर सर्वर से कनेक्ट कर लेना है, ठीक है। कनेक्ट करने के बाद आपको सिंपल से क्या करना क्या है, यहाँ पे जो आपका क्रोम ब्राउजर होता है, ठीक है, वहाँ पे आ जाना है। तो यहाँ आने के बाद आपको पबजी मोबाइल लिख के सर्च कर लेना है, ठीक है। जो भी फर्स्ट पे वेबसाइट आएगा उसके अंदर जाना है। तो मैं सबसे पहले यहाँ पर दिखाता हूँ आप लोगों को। आप वीडियो को यहीं से मतलब स्किप करो, वरना आप समझ में नहीं आएगा। आगे का मैं कंप्लीट प्रोसेस बता रहा हूँ, ठीक है। तो आप डायरेक्टली वेबसाइट पे जाके वहाँ से डाउनलोड कर लोगे, फिर एरर हो जाएगा। तो मैं यहाँ पर दिखाता हूँ मेरे साथ क्या क्या परेशानी हुआ नहीं हुआ, तो वो सारा कुछ मैं दिखाता हूँ। ठीक है, जैसे ही आप लोग पबजी मोबाइल ग्लोबल के ऑफिशियल वेबसाइट के अंदर आपको दो ऐप यहाँ पर दिख जाएगा। फर्स्ट सेकंड यहाँ पर देख लीजिए वन पॉइंट वन यहाँ पर जितना भी मतलब जीबी में है, वन पॉइंट थ्री जीबी में, तो इसे मैं डाउनलोड करके आप लोगों को दिखाता हूँ, ठीक है। जो लोग इसे डाउनलोड करके ट्राई करते हो इंस्टॉल करने का, तो प्रॉब्लम क्या हो रहा है और क्यों हो रहा है, दोनों तरीका मैं आप लोगों को बताऊँगा, तो वीडियो के साथ बने रहना, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए मेरा जो है यहाँ पर डाउनलोड हो रहा है वन पॉइंट थ्री जी बी का। तो मैं थोड़ा सा यहाँ पर वीडियो जो है फास्ट फॉरवर्ड कर दूंगा ताकि हम लोगों का टाइम बचे, वरना ये बहुत ज़्यादा यहाँ पर टाइम कंज्यूमिंग होता है, ठीक है। तो यहाँ पर मेरा फटाफट से कंप्लीट कर देते हैं, ठीक है। तो जब आप डाउनलोड कर रहे हो तब जो है आप वीपीएन को डिस्कनेक्ट कर दो। एक बार डाउनलोड स्टार्ट हो जाए, वीपीएन को डिस्कनेक्ट कर दो, आपका स्पीड हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए हंड्रेड परसेंट डाउनलोड हो चुका है, तो मैं यहाँ पर इंस्टॉल कर लेता हूँ। इंस्टॉल करने के बाद नॉर्मली आप लोग जैसे परमिशंस को अलाउ करते हो सभी चीज़ों का, सभी परमिशंस को यहाँ से अलाउ कर देना है, ठीक है। तो जैसे ही परमिशन सारा यहाँ पर अलाउ कर देते हो तो यहाँ पर कुछ अपडेट लेगा छोटा सा, तो आपको क्या करना है, सिंपली अपडेट कर लेना है, जो छोटा मोटा अपडेट होता है। अपडेट करने के बाद आपका गेम जो है यहाँ पर फिर से रीस्टार्ट होगा, ठीक है। तो रीस्टार्ट होने देते हैं। तो मेरा गेम जो है यहाँ पर रीस्टार्ट होगा, ठीक है। रीस्टार्ट होने के बाद जो लॉगिन वाला पेज आता है हमारा, वहाँ से मैंने लॉगिन किया, तब जो है वहाँ पर लॉगिन नहीं हो पाएगा, सर्वर लॉगिन नहीं हो पा रहा था और मतलब काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर मुझे प्रॉब्लम्स देखने को मिले थे जब मैं यहाँ पर लॉगिन करने का ट्राई। ये वाला वर्जन जो मैंने डाउनलोड किया हुआ है जो है ये इस डिवाइस के साथ कंपेटिटिव नहीं है, ठीक है। तो कंपेटिटिव वाला किस तरीके से करना है वो भी मैं आप लोगों को बताऊंगा। तो देखिए मैं जब भी यहाँ पर लॉगिन करने का ट्राई करता हूँ तो यहाँ पर मतलब फेसबुक से सभी से मैंने ट्राई कर दिया, वीपीएन वगैरह का सर्वर वगैरह भी किसी भी सर्वर से जो है नहीं हो पा रहा था यहाँ पर, ठीक है। तो मैंने काफ़ी ज़्यादा ट्राई किया, नहीं हो रहा था। तो इसका एक्चुअली में प्रॉब्लम क्या है, तो मैंने इसे यहाँ से अनइंस्टॉल कर लिया। अनइंस्टॉल करने के बाद मैं फिर से उसी वेबसाइट वेबसाइट के अंदर गया, ठीक है। तो वेबसाइट के अंदर जाने के बाद जो सेकंड वाला है, ठीक है, तो मैंने उसे डाउनलोड किया फिर से, तो ये वाला, तो इसे डाउनलोड करते हैं। तो मैं फटाफट से यहाँ पर डाउनलोड लगाता हूँ। डाउनलोड लगाने के बाद इसे कम्प्लीटली मैं डाउनलोड यहाँ से करता हूँ, फिर आप लोगों को दिखाता हूँ। आपको जो है यही करना है, ठीक है, नीचे वाला ही डाउनलोड करना है, क्योंकि ये आपके डिवाइस के अकॉर्डिंग यहाँ पर कंपेटिटिव वर्जन को डाउनलोड करके आपको देता है, ठीक है। फिर वहाँ पे जो इंस्टॉलेशन लेता है वो आपके डिवाइस के अकॉर्डिंग ले जाता है, ठीक है, रिसोर्स फाइल वगैरह। तो यहाँ पे देखिए मेरा यहाँ पर अभी वीपीएन कनेक्ट है, तभी जो है यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा स्लो डाउनलोड हो रहा है। तो मैं फटाफट से यहाँ पर वीपीएन को डिस्कनेक्ट करता हूँ, फिर उसके बाद आप लोग देखो कितना ज़्यादा मतलब तेज़ी से यहाँ पर डाउनलोड का स्पीड बढ़ जाता है, ठीक है। तो यहाँ पर आ, उसके बाद मैं यहाँ पर से इंस्टॉल कर लेता हूँ इसे, ठीक है। इंस्टॉल करने के बाद जो नॉर्मल सा प्रोसेस होता है आपको सारा कुछ कंप्लीट करना है, मतलब छोटा सा अपडेट लेगा फिर से, तो अपडेट दे देना है। यहाँ पे आप लोगों को ग्राफिक्स को चूज करना है, मतलब आप हाई एंड डिवाइस चूज करते हो तो फर्स्ट मतलब सेकंड वाला, लो एंड है तो फर्स्ट वाला, तो मैं यहाँ पर फर्स्ट वाला सिलेक्ट कर लेता हूँ। फिर उसके बाद यहाँ पर वो जो है रिसोर्स पैक वगैरह डाउनलोड होगा, ठीक है। तो आपके डिवाइस के अकॉर्डिंग यहाँ पे डाउनलोड हो जाता है। तो मेरा देखिए यहाँ पर कंप्लीट हो चुका है, तो मैं यहाँ से इसे रीस्टार्ट करता हूँ और फिर जो है यहाँ पर बिना वीपीएन के लॉगिन करने का ट्राई करने से नहीं हुआ, तो अब जो है मैं वीपीएन को यहाँ से कनेक्ट कर देता हूँ। कनेक्ट करने के बाद दोस्तों यहाँ पर लॉगिन करते हैं। दोस्तों आपको जो है पहली बार वीपीएन को कनेक्ट करना है सिर्फ लॉगिन करने के लिए, उसके बाद जो है आप बिना वीपीएन के भी खेल सकते हो, ओके। तो मेरा गेम यहाँ से लॉगिन होने को स्टार्ट हो चुका है, देख सकते हो लॉगिन हो चुका है। और दोस्तों यहाँ पर जो है अभी वीपीएन कनेक्टेड है, तो मैं इसे यहाँ पर डिस्कनेक्ट करता हूँ। डिस्कनेक्ट करने के बाद फिर मैं आप लोगों को दिखाऊंगा लॉगिन करके। लेकिन उससे पहले दोस्तों यहाँ पर देखिए, यहाँ पर नोटिस आ रहा है। ये नोटिस एक्चुअली है क्या, यहाँ पर जो अपना ग्लोबल वर्जन के अंदर परचेस हो रहा था, ठीक है, प्ले स्टोर से, मतलब इंडिया के बाहर जो लोग भी परचेस कर रहे थे उनका भी जो है यहाँ पर परचेस वगैरह बंद था, कुछ गूगल के कुछ मतलब पॉलिसीज़ के कारण।
और वो जो है टीम जो है अपना पबजी मोबाइल का गूगल के साथ उनका कांटेक्ट है, चल रहा है इन सारों को सोल्यूशन करने के लिए, तब तक वो खुद से जो है ये सारा कुछ सोल्यूशन करवा रहे हैं, ठीक है। तो प्लेयर के लिए तो पबजी वाले देखिए कितना कुछ कर रहे हैं गेमर्स के लिए, ठीक है। तो यहाँ पे उसके बाद दोस्तों आगे यहाँ पर बढ़ते हैं, मैं आप लोगों को आगे का सारा दिखाता हूँ। मतलब यहाँ पर वीपीएन को डिस्कनेक्ट करूँगा तो यहाँ पर वीपीएन कनेक्टेड है, तो यहाँ पर थोड़ा सा सर्वर का इशू देखने को मिल रहा है क्योंकि यहाँ पर पिंग काफ़ी ज़्यादा हाई दिखा रहा है, ठीक है। सर्वर जैसे ही डिस्कनेक्ट करूँगा तो यहाँ पर सारा कुछ नॉर्मल हो जाएगा। और मैं आप लोगों को आगे यहाँ पर मैप वगैरह भी डाउनलोड करके आप लोगों को दिखाता हूँ कम्प्लीटली। तो चलिए मैं ऐसे वीपीएन को डिस्कनेक्ट करता हूँ, यहाँ पे गेम को क्लोज करते हैं और मैं यहाँ से वीपीएन को डिस्कनेक्ट कर देता हूँ, ठीक है। तो देखिए मैं पूरा डिस्कनेक्ट कर दिया है। फिर चलते हैं पबजी मोबाइल ग्लोबल अपना ओपन करते हैं यहाँ से। तो मैंने ऐसे ओपन किया ग्लोबल को, तो अब जो है यहाँ पे मेरा ग्लोबल वर्जन यहाँ पे आप ही के आगे यहाँ पर मतलब ओपन हो रहा है, ठीक है। ओपन होने देते हैं इसे कम्प्लीटली। दोस्तों यहाँ पर मतलब ये नॉर्मल सा आपका जैसा ओपन होता है वैसे ही हो जाएगा, कोई भी दिक्कत वाली बात नहीं है। आ, ये जो है बिल्कुल टेस्टेड मेथड है, आपके आगे मैं यहाँ पर लाइव टेस्ट कर रहा हूँ। अभी मेरा कोई भी वीपीएन कनेक्टेड नहीं है, सिर्फ एक बार आपको लॉगिन कर लेना है, फिर उसके बाद आपका गेम जो है स्मूथली रन हो जाएगा बिना वीपीएन के, ठीक है। तो सिर्फ लॉगिन के लिए वहाँ पर वीपीएन चाहिए होगा। तो मैं यहाँ से ओपन करता हूँ इसे, थोड़ा सा वेट करते हैं। तो देखिए मेरा यहाँ पर गेम ओपन हो चुका है और इस बार जो है पिंग विंग का ज़्यादा इशू नहीं है, ठीक है। तो देख सकते हो यहाँ पे। तो मैं यहाँ पर एक बार आपको मैप भी डाउनलोड करके दिखाता हूँ ताकि आप लोगों को मतलब यहाँ पर दिख जाए, आ, मतलब डाउनलोड स्पीड वगैरह क्या है, तो सारा कुछ यहाँ से पता चल जाए, ठीक है। तो यहाँ पे आ, चलते हैं मैप के अंदर। तो यहाँ पे मैं इसे डाउनलोड पर लगाता हूँ। तो देखिए यहाँ पर काफ़ी तेज़ी से यहाँ पर जो है डाउनलोड वगैरह हो रहा है, मतलब पिंग वगैरह यहाँ पर काफ़ी सही देखने को मिलने वाला है, ठीक है। तो आप यहाँ पर नॉर्मल सा गेम प्ले करना चाहते हो टाइम पास के लिए तो यहाँ पर कर सकते हो, ठीक है। दोस्तों यहाँ पर सबसे मेन चीज़ क्या थी, आपको जो है डिवाइस के अंदर कितना स्टोरेज चाहिए। अगर आप पबजी मोबाइल ग्लोबल इंस्टॉल करते हो तो आपको मिनिमम एट जी बी का स्पेस चाहिए, ठीक है। फोर जी बी रैम के डिवाइस के अंदर एट जी बी का स्पेस चाहिए आपको फ़ोन मेमोरी, वरना आपका गेम इंस्टॉल हो जाएगा, फिर गेम प्ले करते हुए काफ़ी ज़्यादा लैग वगैरह देखने को मिलेगा, क्योंकि वहाँ पर जब गेम स्टोर होता है, स्टोर करने के लिए वहाँ पे जो है काफ़ी स्पेस चाहिए होता है, ठीक है। अगर स्पेस नहीं होगा तो गेम वहाँ पर लैग ही लगेगा आप लोगों को। I hope कि दोस्तों आप लोगों को ये सारा फंडा समझ में आ गया होगा। आपको जो है फर्स्ट वाला वेबसाइट से नहीं डाउनलोड करना है, जो सेकंड वाला नीचे दिया गया है ऐप का लिंक, आपको उससे करना है, ठीक है। तो बाकी दोस्तों ये वाला वीडियो आप लोगों को कैसा लगा मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। तो मिलते हैं इस तरह के।